दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, पटना समेत इन 12 जिलों में 10 रुपए में मिलेगा एलईडी बल्ब, तीन साल की वारंटी भी होगी। जी हां, बिहार में पटना समेत 12 जिलों के ग्रामीण बिजली उपभोक्ताओं को अगले एक महीने में 10 रुपए में एलईडी बल्ब मिलेगा। इसमें पटना, भागलपुर, भभुआ, बेगूसराय, मुंगेर, भोजपुर, जहानाबाद, नालंदा, गया, बक्सर और रोहतास शामिल है। केंद्र की ग्राम उजाला योजना के तहत सात और बारह वाट के बल्ब की तीन साल की वारंटी होगी। आपको बता दें कि इस योजना की शुरुआत मार्च 2021 में भोजपुर जिले के आरा में केंद्रीय ऊर्जा राज्य मंत्री आर के सिंह ने की थी। फिलहाल वहां के ग्रामीण इलाकों में बिजली उपभोक्ताओं को एलईडी बल्ब दिए जा रहे हैं। वहां करीब 25 लाख एलईडी बल्ब दिए जाएंगे। दूसरे चरण में राज्य के करीब एक करोड़ ग्रामीण उपभोक्ताओं को इसका लाभ होगा। अगली बड़ी खबर, कोरोना के डेल्टा प्लस वेरिएंट को लेकर बिहार में अलर्ट। हर चार दिन पर जेनेटिक मैपिंग के लिए भुवनेश्वर लैब भेजा जा रहा है नमूना, ताकि डिटेक्ट हो सके न्यू वेरिएंट। जी हां, बिहार में कोरोना के नए वेरिएंट डेल्टा प्लस को लेकर अलर्ट किया गया है। संक्रमित लोगों का नमूना जेनेटिक मैपिंग के लिए भेजा जा रहा है। सरकार ने पटना मेडिकल कॉलेज से हर चार दिन पर पंद्रह नमूना भुवनेश्वर लैब भेजने का आदेश दिया है। कोरोना की दूसरी लहर में अब तक भेजे गए 60 से 70 सैंपल में डेल्टा प्लस नहीं मिला है, लेकिन देश में 40 मामले मिलने के बाद अब इसे लेकर बिहार में जांच करने का काम तेज कर दिया गया है। बड़ी खबर, पास से गुजरने पर भी संक्रमित कर देता है कोरोना का डेल्टा प्लस वेरिएंट, पटना के डॉक्टरों ने किया अलर्ट।
जी हाँ।
अनलॉक के साथ ही राजधानी वासी कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर की भयावह को बोलते दिख रहे हैं। यही नहीं, उन्हें आशंकित तीसरी लहर और खतरनाक माने जा रहे डेल्टा प्लस वेरिएंट का भी कोई खौफ नहीं है। डेल्टा प्लस वेरिएंट इतना संक्रामक है कि पास से गुजरने पर भी आपको बीमार कर सकता है। इससे बचाव का एक ही उपाय है कि कोविड प्रोटोकॉल का अपनी आदत बना लिया जाए। वहीं राजधानी के सड़कों, ऑटो, बसों, बाजारों से लेकर अस्पतालों तक जगह जगह लोगों के जमघट के साथ करीब पचास फीसदी लोग दोबारा बिना मास्क के दिखने लगे हैं। राजधानी वासियों के इस व्यवहार को देखते हुए कोरोना से जूझ रहे डॉक्टर परेशान हैं। उनका मानना है कि राजधानी वासियों का यही व्यवहार रहा तो तीसरी लहर समय से पहले ही आ सकती है। बड़ी खबर, 26 जून से मिलने लगेगा साठ हजार छात्र छात्राओं को सर्टिफिकेट, डीओ को जारी हुए निर्देश। जी हां, मैट्रिक परीक्षा 2020 के साठ हजार छात्र छात्राओं का मूल प्रमाण पत्र 26 जून से मिलने लगेगा। बिहार बोर्ड ने मैट्रिक परीक्षा 2020 के साथ ही माध्यमिक कंपार्टमेंटल सब विशेष परीक्षा 2019 में उत्तीर्ण छात्र छात्राओं का मूल प्रमाण पत्र भी जिले में भेजने की प्रक्रिया शुरू कर दी है।
इन दोनों ही साल के छात्र छात्राओं को मूल प्रमाण पत्र संबंधित स्कूल के हेड मास्टर जिला शिक्षा कार्यालय से लेंगे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के परीक्षा नियंत्रक ने इस संबंध में डीईओ को निर्देश दिया है। डीईओ अब्दुल सलाम अंसारी ने कहा कि संबंधित स्कूल के हेडमास्टर को रिजल्ट स्कूल के कागजात से मिलान करने के बाद ही मिलेगा। बड़ी खबर, बिहार में गंडक को छोड़कर बाकी नदियों का जलस्तर खतरे के निशान से नीचे। जी हाँ, केंद्रीय जल आयोग के अनुसार बिहार में गंडक नदी का जलस्तर डुमरिया घाट में खतरे के निशान से 11 सेंटीमीटर ऊपर है। इसके जलस्तर में 15 सेंटीमीटर की वृद्धि होने की संभावना जताई गई है। घाघरा नदी का जलस्तर दरौली में खतरे के निशान से सैंतीस सेंटीमीटर नीचे है। घाघरा नदी का जलस्तर गंगपुर सिसवन में खतरे निशान से अड़सठ सेंटीमीटर नीचे है। इसके जलस्तर में आठ सेंटीमीटर वृद्धि होने की संभावना है। बूढ़ी गंडक नदी का जलस्तर लाल बेगिया घाट में खतरे के निशान से 70 सेंटीमीटर नीचे है। वहीं बूढ़ी गंडक नदी का जलस्तर रसोड़ा में बावन सेंटीमीटर नीचे है। इसके जलस्तर में उनतीस सेंटीमीटर वृद्धि होने की संभावना है। दूसरी ओर कोसी नदी का जलस्तर बलतारा में खतरे के निशान से संतानवे सेंटीमीटर नीचे है। इस नदी के जलस्तर में पाँच सेंटीमीटर वृद्धि होने की संभावना है। वहीं कमला बलान नदी का जलस्तर जयनगर में खतरे के निशान से सैंतीस सेंटीमीटर नीचे है। बता दें कि बीते सत्रह जून को भी रीवा घाट पर पानी खतरे के निशान से छियानवे सेंटीमीटर नीचे था, जिसमें इकहत्तर सेंटीमीटर की वृद्धि होने की संभावना जताई गई थी। वहीं बागमती अधवारा समूह की नदी कमला बलान, गंगा और अन्य प्रमुख नदियां भी खतरे के निशान से नीचे है। अगली बड़ी खबर, गया और नवादा में मध्यम बारिश के बिहार में अब उमस भरी गर्मी भी करेगी परेशान। पटना में 26 जून से बारिश होने की संभावना। जी हाँ, मौसम विभाग के मुताबिक अब दो दिनों तक बिहार में मौसम पूरी तरह से सामान्य रहेगा। इस दौरान उमस भरी गर्मी लोगों को सताएगी, ऐसा अधिकतम तापमान में वृद्धि होने के कारण होगा। हालांकि धूप के साथ ही आसमान पर बादल छाए रहेंगे। गया और नवादा में तेज हवा के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। 26 जून से हवा की रफ्तार और दिशा में परिवर्तन होगा। इसके बाद फिर से राज्य के अधिकांश हिस्सों में मध्य दर्जे की बारिश होगी। बड़ी खबर, पटना में आज से लगेगी स्पुतनिक वैक्सीन, मेदांता हॉस्पिटल में तैयारी पूरी। जी हां, राजधानी पटना में स्पुतनिक वैक्सीन का इंतजार करने वाले लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। राज्य में पहली बार अब कोरोना से बचाव के लिए स्पुतनिक वैक्सीन को लोगों को लगेगी। शुक्रवार से पटना के जयप्रभा मेदांता हॉस्पिटल में स्थित स्पुतनिक वैक्सीन लगाने का सिलसिला शुरू होगा। अच्छी खबर यह है कि पटना के एक और निजी अस्पताल बिग अपोलो स्पेक्ट्रा हॉस्पिटल में भी एक सप्ताह के अंदर स्पुतनिक वैक्सीन लगनी शुरू हो जाएगी। मेदांता हॉस्पिटल ने स्पुतनिक वैक्सीन लगाने के लिए राज्य सरकार से अनुमति मांगी है। बुधवार को मेदांता हॉस्पिटल में टीकाकरण के लिए इंतजामों का निरीक्षण भी किया जा चुका है।
बड़ी खबर, बिहार में अगर कोरोना की तीसरी लहर आई तो सेना की पड़ सकती है जरूरत, हाईकोर्ट में सुनवाई के दौरान एसिक का बयान। कोरोना वायरस की तीसरी लहर की आहट से पहले केंद्र सरकार की तैयारी शुरू हो चुकी है। वहीं कल पटना हाईकोर्ट में कोरोना समीक्षा को लेकर सुनवाई हुई। कोर्ट में सुनवाई के दौरान ईएसआईसी ने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर को रोकने के लिए सेना की जरूरत पड़ सकती है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार कल हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय करोल की अध्यक्षता में कोविड मामलों में सुनवाई हुई। कोर्ट ने अस्पताल, डॉक्टरों और दवाओं को लेकर सरकार से सूची मांगी है। इधर एसिक ने कहा कि अगर बिहार में कोरोना वायरस की तीसरी लहर सामने आती है तो सेना की जरूरत पड़ सकती है। अस्पताल से हाईकोर्ट से इस मसले पर हलफनामा भी दाखिल करने की मांग की गई है। बता दें कि बिहार में 9 जून को इस मामले में सुनवाई हुई थी। अगली बड़ी खबर, पटना में डीटीओ के फ्लैट में निगरानी का छापा, 48 लाख कैश समेत सोना चांदी के बिस्किट बरामद। जी हां, बड़ी खबर राजधानी पटना से सामने आ रही है, जहां परिवहन पदाधिकारी के अपार्टमेंट में निगरानी की टीम ने छापेमारी की है। बताया जा रहा है कि आय से अधिक संपत्ति मामले में छापेमारी की जा रही थी। मुजफ्फरपुर के जिला परिवहन पदाधिकारी रजनीश लाल के कंकड़बाग के आरएएमएस कॉलोनी स्थित सुमन अपार्टमेंट के फ्लैट और मुजफ्फरपुर आवास पर आय से अधिक संपत्ति मामले में छापेमारी हुई है। निगरानी विभाग ने 48 लाख रुपए कैश सहित बड़ी मात्रा में सोने चांदी के बिस्किट भी बरामद किए हैं। इसके साथ ही डीटीओ के आवास से एक पिस्टल भी बरामद किया गया है, जिसकी जानकारी उनसे मांगी गई है। बड़ी खबर, ट्रेन से सफर में अब नहीं होगी दिक्कत, बिहार के लिए छप्पन ट्रेनों को चलाने का ऐलान। जी हां, कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर का प्रकोप कम होने के बाद जिंदगी एक बार फिर से पटरी पर लौटी है। ट्रेन से सफर करने वाले यात्रियों की परेशानी को देखते हुए ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने एक बड़ा ऐलान किया है। बढ़ते संक्रमण को देखते हुए जिन ट्रेनों को रेगुलेट कर चलाया जा रहा था, अब उन्हें विस्तारित करने का ऐलान किया गया है। पूर्व मध्य रेल ने छप्पन स्पेशल ट्रेनों के परिचालन की अवधि में विस्तार का फैसला लिया है। गुरुवार को पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने बताया कि पूर्व मध्य रेल के विभिन्न स्टेशनों से या यहां तक चलाई जा रही 28 जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के परिचालन अवधि में वृद्धि की गई है। आपको बता दें कि रेलवे की ओर से जो लिस्ट जारी की गई है उसके अनुसार बिहार से दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, गुजरात, पंजाब, केरल, तेलंगाना, झारखंड और राजस्थान समेत कई राज्यों को जाने वाले ट्रेनें शामिल है। अगली बड़ी खबर, बिहाटा ईएसआई अस्पताल में 1 जुलाई से शुरू हो गया ओपीडी और आईसीयू, डीन ने हाईकोर्ट को दी जानकारी। जी हां, बिहार में ईएसआई अस्पताल में 1 जुलाई से ओपीडी, आईसीयू तथा आईपीडी की सेवा शुरू की जाएगी। अस्पताल में छह माह के भीतर सिटी स्कैन मशीन भी लगा दी जाएगी, जबकि अल्ट्रासोनोग्राफी मशीन लगाई जा चुकी है। अस्पताल के डीन सौम्या चक्रवर्ती ने हाईकोर्ट में यह जानकारी दी है। वहीं हाईकोर्ट ने डीन की ओर से दायर हलफनामा पर कई सवाल खड़ा करते हुए कहा कि जब 500 बेड का मेडिकल कॉलेज और अस्पताल है तो आर्मी और राज्य सरकार के सहयोग की क्या आवश्यकता है। कोर्ट ने कहा कि अस्पताल प्रशासन अपने बलबूते पर अस्पताल क्यों नहीं चला सकते हैं। साथ ही कोर्ट ने कहा कि 500 बेड के अस्पताल में डॉक्टर, नर्स, तकनीकी स्टाफ, वर्ग तीन और चार के कर्मी तथा सुरक्षा कर्मी के स्वीकृत पद तो होंगे ही, बगैर स्वीकृत पदों पर बहाली के अस्पताल नहीं चल सकता है। बड़ी खबर, लालू प्रसाद यादव की मौजूदगी में वर्चुअल होगा आरजेडी का पच्चीसवां स्थापना दिवस समारोह, जोरों पर है तैयारियां। दिल्ली से बिहार आने के साथ ही नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव सक्रिय हो गए हैं। गुरुवार दोपहर वे वीरचंद पटेल मार्ग स्थित पार्टी कार्यालय पहुंचे, करीब एक घंटे वहां रहे। इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह सहित पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेताओं संग आगामी पाँच जुलाई को होने वाले पार्टी के पच्चीसवें स्थापना दिवस कार्यक्रम की तैयारी को लेकर चर्चा की। राजद का स्थापना दिवस समारोह वर्चुअल होगा। इसमें तेजस्वी यादव, प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह सहित अन्य सभी नेता शामिल होंगे। इस समारोह के अलावा पार्टी व राज्य के राजनीतिक परिस्थितियों से जुड़े अन्य विषयों पर भी चर्चा हुई। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजद की स्थापना पाँच जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को नई दिल्ली में हुई थी। अगली बड़ी खबर, बिहार स्टेट में पास हुई साउथ की हीरोइन तेजस्वी यादव ने शिक्षक बहाली में घोटाला और फर्जीवाड़े का लगाया आरोप। जहां बिहार स्टेट का रिजल्ट और मेरिट लिस्ट आने के बाद शिक्षक बहाली में घोटाला और फर्जीवाड़े का लगातार आरोप लगाया जा रहा है। स्टेट रिजल्ट में गड़बड़ी का एक और मामला सामने आया है, जिसे जानकर हर कोई दंग है। दरअसल बिहार स्टेट परीक्षा में साउथ फिल्मों की हीरोइन अनुपमा परमेश्वरन का भी रिजल्ट सामने आया है और ये हम नहीं खुद बोर्ड कर रहा है। आपको बता दें कि यह रिजल्ट रिपु सुदन प्रसाद नामक एक युवक का है। स्टेट रिजल्ट में इतनी बड़ी गड़बड़ी सामने आने के बाद विपक्षी दल नीतीश सरकार पर हमलावर है। बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने स्टेट की परीक्षा में धांधली का आरोप लगाया है। उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि सनी लियोनी को बिहार की जूनियर इंजीनियर परीक्षा में टॉप कराने के बाद अब मलयालम अभिनेत्री अनुपमा परमेश्वर को स्टेट परीक्षा पास करवा दी है। नीतीश जी हर परीक्षा बहाली में धांधली करा करोड़ों युवाओं का जीवन बर्बाद कर रहे हैं। एक बहाली पूरा करने में एक दशक लगाते हैं, वह भी धांधली के साथ। अगली बड़ी खबर, पटना आएंगे राहुल गांधी, सुशील मोदी ने किया केस, जानिए क्या है पूरा मामला। जी हां, कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष और सांसद राहुल गांधी पटना आने वाले हैं। ऐसा किसी और नहीं ने बल्कि खुद बीजेपी के राज्यसभा सांसद और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने जानकारी दी है। गुरुवार को सुशील कुमार मोदी ने सोशल मीडिया के माध्यम से इस बात की जानकारी दी है कि उन्होंने राहुल गांधी के ऊपर मुकदमा किया है, इसीलिए कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को कोर्ट में पेश होने के लिए पटना आना पड़ेगा। सुशील कुमार मोदी ने गुरुवार को ट्वीट करके लिखा कि राहुल गांधी ने राफेल विमान सौदे में कथित गड़बड़ी का अर्गनल आरोप लगाते हुए चौकीदार चोर है जैसा ओछा बयान दिया था। सुशील मोदी ने बताया कि राहुल गांधी ने मोदी सरनेम वाले पिछड़े समुदाय के लाखों लोगों को चोर बताने वाला जो शर्मनाक बयान दिया था, उस मामले में पेश होने के लिए वे सूरत पहुंचे। अब इसी तरह उन्हें पटना आना पड़ेगा। मैंने 2019 के उस बयान के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर किया है। और आम की बड़ी खबर, दिल्ली सरकार के विभाग में 7,236 टीचिंग क्लर्क और अन्य पदों के लिए आवेदन अब 4 जुलाई तक। जी हाँ, दिल्ली सरकार के विभिन्न विभागों में 7,236 टीचिंग क्लर्क और अन्य पदों के लिए आवेदन से वंचित रह गए उम्मीदवारों के लिए खुशखबरी है। दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड यानी कि डीएसएसबी ने इन पदों के लिए आवेदन की आखिरी तारीख बढ़ा दी है। बोर्ड के द्वारा जारी किए गए नोटिस के अनुसार इन पदों के लिए आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार अब 4 जुलाई 2021 तक आवेदन और एप्लीकेशन फीस भरवाएंगे। इससे पहले दोनों ही स्टेप के लिए आखिरी तारीख 24 जून 2021 को समाप्त होने जा रही थी। बता दें कि डीएसएसबी द्वारा इन पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया 25 मई 2021 से शुरू की गई थी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में कौन सा ट्रेन को चालू करना चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।